हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है hinditechie के एक नए वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं AMP के बारे में और उससे जुड़ी एक बहुत बड़ी समस्या के बारे में जो कि अभी सॉल्व भी हो गई है, और कैसे सॉल्व हुई है उसके बारे में भी बात करेंगे और कैसे आप उसे अपनी वेबसाइट पे इनेबल कर सकते हैं उसके बारे में भी बात करेंगे। तो दोस्तों, यदि आपकी एक वर्डप्रेस वेबसाइट है या कोई और भी वेबसाइट है जिसपे आप AMP अभी तक यूज कर रहे थे, तो आपने एक चीज नोटिस करी होगी, जब भी कोई आपकी वर्डप्रेस वेबसाइट पे आता था या किसी भी वेबसाइट पे आता था AMP को यूज करते हुए, तो जो ऊपर URL दिखाता था उसमें हमेशा google.com/ करके आपकी वेबसाइट का लिंक जो है आता था, URL जो है आता था, जिससे कि ये यूजर को पता नहीं चल पाता था आपकी वेबसाइट का URL क्या है, ये नहीं पता चलता था। हालांकि बाद में google ने एक छोटा सा ऊपर बार ऐड करके उसमें URL add करना शुरू कर दिया था, पर फिर भी चूंकि यूजर को देखने की आदत ऊपर है, वो URL google.com ही देखता था। उससे पहले तो बहुत सारी वेबसाइट में क्योंकि लोगो भी नहीं लगा होता था AMP में, तो पता नहीं चल पाता था कौन सी वेबसाइट है। सारा लोग समझते थे कि ये google से ही जो कंटेंट है वो आ रहा है। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी वेबसाइट ओनर्स के लिए कि भैया ये जो google.com है ये आ रहा है हमारे URL के सामने, तो हमारा जो ओरिजिनल URL है ये पता नहीं चल पा रहा है। ये समस्या google को बहुत समय से पता थी और वो भी इस पे काम कर रहे थे कि किसी तरह इसको सॉल्व किया जाए। हालांकि इसे सॉल्व करना उन्होंने बोला ये बहुत बड़ा काम है और बहुत कठिन काम है, ये पॉसिबल नहीं है, इसलिए उन्होंने एक ऊपर बार ऐड कर दिया था। अभी उसमें शेयरिंग के लिए भी एक लिंक ऐड कर दिया गया है कि अगर आप शेयर करना चाहेंगे तो वहां से शेयर कर सकते हैं। अभी हाल ही में जो ऐड किया गया है, अगर वहां से आप शेयर का बटन दबा के शेयर करते हैं बार से, तो आपका जो ओरिजिनल लिंक है वही शेयर होगा आगे। अब लेकिन इसका एक और बहुत बेहतरीन सॉल्यूशन आ गया है। अब आपका जो AMP है, AMP जो पेज सर्व होंगे वो आपके ओरिजिनल URL पे ही सर्व हो सकते हैं। इसका सॉल्यूशन निकाला है cloudflare ने। यदि आप cloudflare नहीं जानते हैं तो cloudflare एक्चुअली एक कंपनी है जो कि cdn provide करती है। cdn के साथ साथ सिक्योरिटी भी प्रोवाइड करती है। उसे कैसे अपनी वेबसाइट पे लगाना है, यहां मैं लिंक दे रहा हूं, आप जाके देख सकते हैं कैसे उसे अपनी वेबसाइट पे आपको लगाना है। चाहे वो कोई भी तरह की वेबसाइट हो, चाहे ब्लॉगर हो, चाहे HTML कोई वेबसाइट हो, चाहे कोई आपका कस्टम स्क्रिप्ट हो, चाहे वर्डप्रेस हो, कहीं भी आप cloudflare को बड़े आसानी से लगा सकते हैं। यहां मैं लिंक ऊपर दे रहा हूं, आप जाके जरूर देख लीजिएगा। cloudflare ने क्या किया है कि इसका सॉल्यूशन के लिए, मैं कोई टेक्निकल टर्म में नहीं जाऊंगा, लेकिन उसने ये किया है कि डिजिटली साइन करके हमारे कंटेंट को ये वेरीफाई करके कि भैया ये हमारे URL से कंटेंट आ रहा है, ये वेरीफाई करके वो जो ब्राउजर होगा उसको प्रोवाइड करेगा। अभी तक क्या होता था कि सीधा google का जो कैश होता था उससे उठ के सीधा ब्राउजर को चला जाता था। अब क्या होगा, ये जो है google कैश से उठाएगा और उसको डिजिटली साइन करेगा और डिजिटली वेरीफाई करेगा और सर्व करेगा हमारे URL से cloudflare.
इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा? इसके लिए आपको अपनी वेबसाइट को cloudflare से जोड़ना पड़ेगा। अभी ये फीचर 17 तारीख से अवेलेबल हुआ है, तो आप जाइए और वर्डप्रेस वेबसाइट को या जो भी आपकी वर्डप्रेस जो वेबसाइट है उसको cloudflare से जोड़ दीजिए और एक सिंपल सा जो ऑप्शन है ये वाला, इसको बस ऑन कर दीजिए और आपका काम चुटकियों में हो जाएगा। यानी कि अब आपकी जो वेबसाइट है वो आपके ओरिजिनल URL से ही सर्व होगी AMP पे भी। तो इससे एक बहुत बड़ी समस्या और बहुत बड़ा ट्रस्ट बिल्डअप होगा लोगों में। उससे पहले लोगों को पता ही नहीं चल पा रहा था कि आपका URL क्या है, ओरिजिनल आपकी वेबसाइट का एड्रेस क्या है, यही पता नहीं चल पा रहा था। तो दोस्तों उम्मीद है इस छोटे से वीडियो में मैंने आपको कुछ जानकारी दी होगी। यदि आपको जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और यदि कुछ समझ में ना आया हो, कोई समस्या हो तो कमेंट में जरूर मुझे बताइए, मैं जल्दी से जल्दी उसे सॉल्व करने का प्रयास करूंगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। hinditechie को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।